Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं mppsc 2021 notification के बारे में और साथ में ये एक बड़ा क्वेश्चन बना हुआ है कि mppsc 2020 prelims का रिजल्ट कब तक आएगा। साथ में mppsc 2019 mains की यदि हम बात करें तो उसका रिजल्ट भी बीते दिनों से, काफ़ी दिनों से, कई महीने हो चुके हैं और रिजल्ट उसका नहीं आया है। तो बेसिकली इसके लिए MPPSC चेयरमैन साहब ने बोला है कि ये सारी की सारी चीजें दिसंबर 2021 में हो जाएंगी। नोटिफिकेशन हो चाहे रिजल्ट हो, सारी चीजें दिसंबर में हम रिलीज कर देंगे। वेल देखिए, यहां पर न्यूज़पेपर्स ने प्रॉपर तरीके से इसको डिस्कस भी किया है। यदि आप देखेंगे तो यहां पे चेयरमैन साहब बोल रहे हैं psc 2021 का विज्ञापन और मुख्य परीक्षा 2019 का रिजल्ट इसी महीने जारी कर दिया जाएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारी चीजें लिखी हैं। लिखा है उन्होंने, अब रिवाइज कैलेंडर को और रिवाइज नहीं करेंगे, जो तय किया है उस पर ही चल रहा है काम। अब यहां पे कई सारी चीजें लिखा है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अभ्यर्थियों के आंदोलन के बीच एक बार फिर स्थिति स्पष्ट कर दी है। psc ने कहा है कि 31 दिसंबर से पहले राज्य सेवा परीक्षा 2021 का विज्ञापन हर हाल में जारी कर दिया गया है, कर दिया जा, कर दिया जाएगा। जीरो ईयर घोषित नहीं होने देंगे। साढ़े साथ ही साढ़े आठ माह से अटके राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2019 के रिजल्ट को भी दिसंबर 31 दिसंबर से पहले जारी कर देंगे। psc के चेयरमैन साहब हैं इस समय डॉक्टर राजेश लाल मेहरा। इन्होंने भास्कर से चर्चा में कहा कि हर हाल में रिजल्ट दिसंबर में ही जारी कर देंगे। साथ ही 2021 को जीरो ईयर होने का सवाल नहीं है। विज्ञापन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, 31 से पहले जारी कर देंगे। उन्होंने कहा कि ओबीसी आरक्षण रोस्टर सहित जो भी तकनीकी विषय हैं उन पर लगातार काम चल रहा है। वह देखिए, रोस्टर प्रणाली जो है एक ऐसा सिस्टम लाया गया था जिसमें बोला गया था कि जो सीटें जिस कैटेगरी की है उसी सीट में उसको भरा जाएगा, जो कि बेसिकली असंवैधानिक थी। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया था कि जो जनरल की सीट है उसमें सभी लोग फाइट करेंगे, चाहे वो एससी को हो, चाहे एसटी को हो, चाहे ओबीसी को हो। उसे फाइट करने के बाद में फिर वो इस रिस्पेक्टिव कैटेगरी में जाएंगे, मतलब वर्टिकल रिजर्वेशन उसके बाद अप्लाई किया जाएगा। लेकिन यहां पर रोस्टर प्रणाली के माध्यम से सरकार ने एक नया प्रोविजन ऐड किया था। इसमें उन्होंने बेसिकली रिजर्वेशन जो है जनरल कैटेगरी को भी वर्टिकल रिजर्वेशन डाल दिया था। और आपने देखा होगा 2019 के जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है वो इसी के तहत जारी किया गया था। इसी के चलते जनरल का जो कट ऑफ है वो ओबीसी से के बराबर चला गया था। मतलब एक प्रकार समझिए कि जनरल को रिजर्वेशन ही आपने 50% के आसपास दे दिया, जो अपने आप में एक बड़ा कंसर्न था। इसके चलते सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में कई सारे मामले लंबे थे और बाद में उन्होंने अब डिसाइड किया कि रोस्टर प्रणाली को हटाएंगे। एनीवे दैट्स डिफरेंट पॉइंट। अब इसे इसमें लिखते हैं जो रिवाइज कैलेंडर इस माह जारी किया गया है, psc उसे ही फॉलो कर रहा है। अब उसमें किसी तरह के बदलाव की आशंका नहीं है। इस बीच अभ्यर्थियों का आंदोलन प्रदेश के कई जिलों तक पहुंच चुका है। अभ्यर्थी कई जिलों में सीएम को लापता बताने वाले पोस्टर लगा रहे हैं। अभ्यर्थियों ने कहा है कि अब जब 2019 का रिजल्ट जारी होगा और 2021 का विज्ञापन आएगा तभी आंदोलन स्थगित करने पर विचार किया जाएगा। इधर psc ने राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2020 का रिजल्ट भी 3 सप्ताह में घोषित करने के संकेत दिए हैं। तो ये सारी चीजें इस समय प्रेजेंट डेवलपमेंट में है और अच्छी बात है कि यदि नोटिफिकेशन अभी जारी किया जाएगा तो शायद जो अप्रैल में हमारा कहना है कि इन्होंने बेसिकली अपने कैलेंडर में लिखा है कि अप्रैल में एग्जाम कराएंगे, तो वो यदि एग्जाम हो जाएगा तो काफी अच्छी बात होगी।
अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि एग्जाम की तारीखें इतने माह बाद क्यों तय की। अभ्यर्थियों ने इस बात पर भी सवाल उठाए हैं कि psc ने जो रिवाइज एग्जाम कैलेंडर दूसरी बार जारी किया उसमें परीक्षाओं की तारीखें इतने माह बाद की क्यों तय की हैं। बिल्कुल सही बात है, चूंकि आपको पता होना चाहिए एडीपीओ का एग्जाम जो है वो पोस्टपोन करके उसको पांच छह महीने लटका दिया, तो जो अपने आप में कंसर्न है कि आप इतना डिले क्यों कर रहे हो, इतना पोस्टपोन एग्जाम को क्यों कर रहे हो। और साथ में एक बड़ा ये भी पॉइंट है कि राज्य सेवा हमारे जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं, मध्य प्रदेश सरकार नहीं बल्कि मध्य प्रदेश psc हो या व्यापम हो, उनके द्वारा जो एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं, कई बार उसमें ट्रांसपेरेंसी नजर नहीं आती है। कई बार आपने देखा हो कुछ एजेंसी जो हैं जो इन्वॉल्व हैं इसमें वो करप्शन में लिप्त पाई गई। जैसे अभी कृषि विस्तार अधिकारी का एग्जाम हुआ था, उसमें करप्शन रहा, उसमें जो है लोगों ने चीटिंग करके बड़े अच्छे नंबर स्कोर किए और यहाँ पर उनको पता भी नहीं चला, जो कंडक्टिंग ऑर्गेनाइजिंग बॉडी है उसको पता भी नहीं चला कि बेसिकली इस तरह से करप्शन हुआ। जब बच्चों ने वो मुद्दे उठाए रोड में जाकर, तब जाकर उन्होंने उस एग्जाम को कैंसिल किया। तो हमारी मध्य प्रदेश सरकार ऐसा कोई बॉडी क्यों नहीं गठित करती है, ऐसा कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी क्यों नहीं गठित करती है जो केवल और केवल एग्जाम के लिए काम करे। मतलब एग्जाम में यदि कोई ट्रांसपेरेंसी तोड़ने का काम कर रहा है, यदि कोई ऐसी चीटिंग करने का काम कर रहा है, उसको पकड़ा जाए। सोचिए ऑनलाइन एग्जाम को इस तरह से जब हैक कर लिया जा रहा है तो ऑफलाइन एग्जाम में भी हैक होने की पॉसिबिलिटी होती है। हो सकता है स्कूल में जाके सेटिंग कर लिया और बाद में बहुत सारी चीजें हो जाती है और इस तरह से कटाफ भी बहुत ऊपर चला जाता है। फिर उस कटाफ को दौड़ने के पाने के लिए आप दौड़ते रहो और जो रियल जेन्युइन बच्चे होते हैं जिनको बेसिकली सिलेक्शन मिलना चाहिए, क्योंकि उन्होंने सारे साल मेहनत किया है, उनको सिलेक्शन मिलने की बजाय ऐसे बदमाशों को सिलेक्शन मिल जाता है जो लोग बेसिकली मेहनत भी नहीं किए होते हैं। तो यहाँ पे जो कट ऑफ बढ़ाने के लिए जो करप्शन होता है, जो मतलब बहुत सारे धांधली होती है एग्जाम के दौरान, वो धांधली को रोकने की जरूरत है। इसके लिए प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी बैठनी चाहिए और प्रॉपर तरीके से खुफिया तरीके से जांच करे। यदि कोई भी कहीं भी करप्शन करते हुए पाया जाता है तो उसको ऐसे पकड़ा जाए कि एक प्रकार से सिंबल बन जाए कि लोगों को जो ऐसी चीटिंग करते हैं उनको डर लगने लग जाए कि हाँ ऐसी गलती हमें अब नहीं करना है। तो ये चीजें बेसिकली राज्य सरकार को करने की जरूरत है और राज्य सरकार यहां पर डेफिनेटली कोई एक्शन, कंक्रीट एक्शन नहीं लेते हुए नजर आ रही है। और ये प्रॉब्लम ऐसा नहीं कि सिर्फ मध्य प्रदेश सरकार में है, ये भारत सरकार के द्वारा जो एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है, जैसे एसएससी का एग्जाम है, उसमें कई बार आपने इस तरह से प्रॉब्लम देखी होगी। तो ये सारी समस्याएं जो हैं रिजॉल्व करने की जरूरत है और यहां पर जो सरकारें हैं उनको प्रॉपर तरीके से ऐसी बॉडी, ऐसे निकाय गठन करना जरूरी है जो आने वाले कल में जो इस तरह से करप्शन होते हैं उसको रोकने के लिए प्रॉपर एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हो जो उसके लिए फुल टाइम काम करे। ऐसा नहीं कि सिर्फ उसको एक टेम्परेरी बैठा दिया आपने, उसको फुल टाइम काम करे, तभी जाके हमें इस तरह के जो करप्शन है उसको कम करने के लिए एक बेनिफिट मिलेगा। अब यहां पे लिखा है उन्होंने प्री परीक्षा अगले साल 24 अप्रैल को होगी। आपको पता होना चाहिए जो prelims 2021 की बात की गई है कैलेंडर में, वो बोला गया है 24 अप्रैल को हम prelims ऑर्गेनाइज करेंगे। मई में उसका रिजल्ट आएगा, अगस्त में मुख्य परीक्षा होगी, रिजल्ट अक्टूबर में आएगा, नवंबर में इंटरव्यू होंगे, फाइनल चयन सूची दिसंबर में लगेगी। ऐसी कई एग्जाम हैं जो इस साल नवंबर तक होना था लेकिन उन्हें अगले साल जून तक के लिए बढ़ा दिया गया है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन है। लेकिन यहां पे जो कैलेंडर जारी किया गया है, क्या MPPSC इसको फॉलो कर पाएगी, ये अपने आप में एक चर्चा का विषय है। I am sure कि mppsc इस चीज़ को फॉलो कर पाए, बिकॉज क्या होता है, विश्वास यदि टूटता है लोगों का तो उससे आपको दिक्कत हो जाती है। ये रही मध्य प्रदेश psc के बारे में, मध्य प्रदेश psc के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है। इसके अलावा यदि आप लोग mppsc की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर प्रॉपर तरीके से mppsc को फोकस करते हुए बहुत सारी क्लासेस चलाई जाती हैं। यहां पर देखा जाए तो जैसे ही एमपीपी कुछ ही दिनों बाद प्रॉपर तरीके से कम से कम 2 से 3 लाइव क्लासेस आपको mppsc के लिए चलाई जाएंगी, जिसमें आपको प्रॉपर तरीके से रिवीजन कराया जाएगा, एमसीक्यू जो प्रैक्टिस कराए जाएंगे। इसके अलावा यदि आप बात करें मेंस के लिए, तो मेंस के लिए आंसर राइटिंग सेशन प्रॉपर तरीके से बीते कई महीनों से चल रहा है। मेंस आंसर राइटिंग सेशन जो है शाम को 4 बजे ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो आप उस क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वो एक लाइव डिस्कशन होता है, जो भी आपके पास डाउट्स होते हैं वो वहां पे आके पूछ सकते हैं। इसके अलावा हमारी क्लासेस की इंफॉर्मेशन पाने के लिए आप राम सोनी mppsc नाम का जो Telegram Group है आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे क्लासेस की इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है, तो इसके माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। इस समय राम सोनी mppsc नाम के Telegram Group में क्लासेस की इंफॉर्मेशन, क्लासेस के लिंक तो शेयर की जाती है, साथ में उस क्लास का जो पीडीएफ है वो भी शेयर किया जाता है, तो इसके लिए आप इस Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, इससे आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। डिस्कशन को यहीं से वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं आप लोग फिर। यदि आपके पास किसी तरह के डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।